अलो फ्रेंट्स आज इस वीडियो में हम बात करेंगे गैंग्लियोन सिस्ट जिसे वीबल सिस्ट भी कहता है के बारे में आप से गुजराइश है अगर हमारी चैनल पर नए हैं तो चैनलोगो सब्सक्राइब जरूरोग करें और इस वीडियो को आखे तक देखें गैंग्लियोन सिस्ट या विबल सिस्ट एक fluid field, small guard होती है skin surface के नीचे, जहां joint ये tendon होता है ये cyst tendon ये joint को cover करने वाले tissue में damage होने की वैसे बनती है ये cyst harmless और non-cancerous होती है गैंग्लियोन सिस्ट usually wrist, finger और foot पर develop होती है causes causes, joint के tendon में injury की वैसे ganglion cyst develop हो जाती है symptoms, skin के नीचे bump होना, man sign होता है ganglion cyst का bump vary करता है size और shape में ये bump तो time का अनुसार, larger grow होता है जह जह से वो area move करता है, usually asymptomatic होती है symptoms में muscle pain, tingling sensation और सूजनाना हो सकते है diagnosis, physical examination से, medical history से, appearance and location of lump से x-ray से, और कभी कभी बैपसी से पता लगा जा सकता है treatment, anti-inflammatory medication, जो की oral और local हो सकती है splints और braces हो सकते है aspiration, aspiration में cyst के fluid को निल्ल से remove कर देते है aspiration के बाद भी बार-बार ganglion cyst बनती है तो orthopedic surgeon उसको operation करके, उसको cyst को completely remove कर देते है वैसे ganglion cyst तो dangerous नहीं होती है उम्मीद करते हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर हाँ तो इसे like करें अपने friends को share करें हमारे channel को subscribe करें बैल का icon को press करें आज के लिए बस इतना ही जन्द आपसे मिलते हैं एक नए वीडियो नए topic के साथ तब तक सुस्तरे हैं अपना ख्याल रखें thanks for watching this video